तो मैं मुकेश शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल digital service में। दोस्तों, कल मैंने एक अपडेट दी थी कि मार्केट में हो सकती है भीषण गिरावट। वजह आप सभी को पता होगी, फिर भी बताना चाहता हूं। तीन बड़े मेजर कारण है मार्केट को आज गिराने में। एक तो क्रूड ब्रेंट ऑयल के बढ़ते हुए दाम, यूके यूक्रेन वार की स्थिति बनी हुई है, और साथ ही साथ तीसरा सबसे बड़ा कारण है जो अब तक का सबसे बड़ा बैंक का घोटाला हुआ है, जिसकी अपडेट मैंने कल ही आपको रात में दे दी थी। तो मार्केट में बहुत ज़्यादा हमें गिरावट देखने को मिली थी, करीब निफ्टी 500 पॉइंट, बैंक निफ्टी 500 1500 पॉइंट के आसपास हमें देखने गिरता हुआ देखने को मिला। वहीं सेंसेक्स की बात करें 1700 के करीब करीब पॉइंट गिरा हुआ था। इस मार्केट में, गिरती हुई मार्केट में ये एक बेहतर विकल्प हो सकता है कि आप उन स्टॉक को बाय कर चलो जो स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रांग हैं, जिन पर टेक्निकली अगर आप देखो टेक्निकली कई सारे स्टॉक्स में एक अच्छा खासा बाइंग वैल्यू देखने को मिल रही है। तो I hope कि आप लोग इस गिरती हुई मार्केट में उन अच्छे शेयर्स को पिक कर कर रख रहे होगे अपने पोर्टफोलियो में, जिनमें फ्यूचर में बहुत अच्छे टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं। तो इसी उम्मीद के साथ कि आपने स्टॉक को पिक किया होगा, और आज मैं एक आपके सामने एक ऐसा स्टॉक लेकर आया हूँ जिसमें हमको फंडामेंटल से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इसमें मैं सिर्फ स्विंग ट्रेड प्ले करना चाहता हूँ और अपने उन व्यूअर्स को जो हमारे व्यूअर्स हैं अक्सर मेरी वीडियो का इंतजार करते हैं कि सर कोई ऐसा स्टॉक बताइए जिसमें अगर आप करेंट प्राइस पर बाय कर कर चलते हो तो आने वाले समय में आपको कुछ बिग टारगेट देखने को मिल सकते हैं। देखिए, मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि स्टॉक बढ़ने से पहले आप लोगों को बताऊं और हफ्ते में एक ऐसा वीडियो ला के दूं जिसमें अगर आप किसी स्टॉक में करेंट प्राइस पर बाय कर कर चलते हो तो आने वाले समय में आपको एक बिग रिवार्ड मिल सके। तो इसी वीडियो पर चर्चा करेंगे आज हम उस शेयर्स के बारे में जिन पे अगर आप करंट प्राइस पर बाय करके चलते हो तो आने वाले समय में आपको बिग टारगेट देखने को मिल सकते हैं। डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ। कृपया करके निवेश करने से पहले आप खुद की रिसर्च या अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह जरूर ले लें। साथ ही साथ ये मेरा खुद का व्यू है, आप इसे डिनाई भी कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उसके पहले कहना चाहूँगा चैनल पर फर्स्ट टाइम अगर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हमें और हमारी टीम को हौसला मिलता रहे और इस तरह की इंटरेस्टेड वीडियो जिसमें आप वैल्यू बाइंग करते हो तो आने वाले समय में आपको टारगेट अच्छे मिल सकें, तो हमें मोटिवेशन मिल सके। इसलिए आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूला करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
मार्केट में आज एफ I I's ने चार हज़ार दो सौ तिरपन करोड़ रुपए के माल बेचा, वहीं डी I I's ने दो हज़ार एक सौ सत्तर करोड़ की परचेजिंग करी। F I I's I D X future minus दो सौ बावन पर पॉइंट डाउन चल रहा है। I D X option two fifty four point plus चल रहा है। निफ्टी में फाइव थर्टी वन की एक ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली हमको। इंडिया विक्स चार परसेंट अप था, जो क्लियर कट संकेत देता है कि मार्केट में अभी वीकनेस बनी रह सकती है। सेंसेक्स की बात करें तो सत्रह सौ सैंतालीस पॉइंट आज डाउन था, वहीं बैंक निफ्टी पंद्रह सौ प्लस पॉइंट डाउन था। अगर हम बात करें निफ्टी फिफ्टी के अंदर तो मात्र एक ही शेयर ऐसा था जो एडवांस में था, बाकी 49 शेयर जो थे वो रेड निशान में बंद हुए। उसी के साथ साथ निफ्टी 500 में अगर देखें तो मात्र 22 शेयर ही ऐसे थे जो एडवांस में थे, बाकी 479 शेयर डिक्लाइन से यानी कि रेड निशान में हमें देखने को मिले हुए हैं, मिले हुए थे आज के दिन में। अब हम अगर बात करें तो जिस स्टॉक की बात करने वाले हैं उसका जो करंट प्राइस आज देखने को मिला है वो पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का। ओपन हुआ था सैंतीस रुपये के करीब ये स्टॉक, प्रीवियस क्लोज था thirty eight point one zero. Upper circuit limit twenty forty five point seven zero तक का जा सकता है। अगर यहाँ से गिरावट होती है तो करीब करीब तीस परसेंट डाउन हो सकता है, वो तीस रुपये तक स्टॉक जा सकता है। वॉल्यूम तिरसठ लाख के आसपास देखने को मिला हमको। वहीं इस शेयर की मार्केट कैप मात्र एट थर्टी थ्री करोड़ रुपीज़ की हमको देखने को मिल रही है। Beta zero point five six face value दो रुपये की है। सेक्टर का पीई है तेरह point eight three, book value per share एक सौ सात रुपये की है और price to book value ratio हमको ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर का देखने को मिल रहा है, यानी कि स्टॉक में काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन हमको देखने को मिल सकती है। अगर हम करंट प्राइस पर बाय करके चलते हो तो एक बिग रिवार्ड एक शेयर आपको दे सकता है। बात मैं कर रहा हूँ एच टी मीडिया लिमिटेड की। देखिए, बजट के दिन आप लोगों ने देखा होगा कि सरकार ने किस तरह से मीडिया सेक्टर को प्रोत्साहन दिया है। इसी कारण सिर्फ इसी स्टॉक में नहीं, मीडिया के अन्य सेक्टर्स भी हैं जिसमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। और हमने अपने पेड मेंबर्स को, जो सर्विस हम पेड मेंबर्स को देते हैं, उसमें हमने एच टी मीडिया के अलावा कई सारे शेयर्स जो हैं बाय करने को लिए दिए थे, लेकिन उसमें ऑलरेडी तेज़ी हो चुकी है, इसलिए उस शेयर की मैं बात इस वीडियो में नहीं करूंगा। तो मैं बात कर रहा हूं एच टी मीडिया की। अभी इसका करंट प्राइस चल रहा है पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का। तो आप चाहो तो खुद की रिसर्च करके या अपने एडवाइज़र की सलाह से आप इस शेयर को अभी बाय कर कर चल सकते हो पैंतीस रुपये अस्सी पैसे के प्राइस के ऊपर। जो टारगेट हमको देखने को मिल सकते हैं इस स्टॉक के अंदर, उस पर भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उसके पहले हम बताना चाहेंगे कि आज इस ये स्टॉक ओपन हुआ सैंतीस रुपये के आसपास, जिसमें हमें तेज़ी देखने को मिली। उनतालीस रुपये बीस पैसे के आसपास स्टॉक ने हाई भी बनाया। लो था पैंतीस रुपये तीस पैसे का, बट जो क्लोजिंग दी है उसने पैंतीस रुपये तीस पैसे से ऊपर दी है और पैंतीस रुपये अस्सी पैसे पर स्टॉक क्लोज देख होता हुआ देखने को हमको मिला है। देखिए स्टॉक में पहले तेजी थी, लेकिन जिस हिसाब से मार्केट में गिरावट थी ये स्टॉक अपने आप को संभाल नहीं पाया और इसमें भी हमें बिकवाली देखते हुए मिली और छः परसेंट करीब करीब स्टॉक हमें डाउन होता हुआ देखने को मिला है। हम अब आते हैं इस कंपनी के टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर। अब यहाँ पर अगर आप देखो इस कंपनी में एक हैवी वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है, जहाँ पर स्टॉक में एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट हमें देखने को मिला था और जो थर्टी टू रुपीज़ के आसपास का इसका एक रेजिस्टेंस था मेजर, इसको यहाँ पर स्टॉक ने ब्रेक कर दिया है। यानी कि अभी जो सेकेंड रेजिस्टेंस स्टॉक के लिए बना हुआ है वो है करीब करीब थर्टी नाइन रुपीज़ का। तो यहाँ पर मैं एक नोट कर दे रहा हूँ आप लोगों के लिए टारगेट। तो अभी ये जो एक यहाँ पर एक मेजर रेजिस्टेंस है वो थर्टी नाइन रुपीज़ का है। तो अभी क्या करना है, करंट प्राइस चल रहा है पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का, आप बाय करके चलो। आपका जो एसएल रहेगा वो बत्तीस रुपये के करीब रहेगा। बत्तीस रुपये का एसएल लेकर के यहाँ जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं आपको, देखिए यहाँ पर रिस्क रिवार्ड रेशियो काफ़ी हाई है, रिस्क बहुत छोटा है, रिवार्ड काफ़ी बड़ा है। तो मात्र तीस रुपये का ऐसा लेना है आपको और कैनन प्राइस पर बाय कर कर चल सकते हैं आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेने के बाद। जो टारगेट हमको देखने को मिल सकते हैं, जैसे ही थर्टी नाइन रुपीज़ या फोर्टी रुपीज़ का लेवल स्टॉक ब्रेक करता है तो जो टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं वो टारगेट रहने वाला है आपका यहाँ पर फिफ्टी रुपीज़ का। तो बहुत ही अच्छी वैल्यू बाइंग है इस स्टॉक के अंदर। Media sector जिस तरह से इस समय फोकस में है, आप बिल्कुल इस प्राइस को करंट प्राइस पर बाय कर कर चल सकते हो बिना किसी हिचकिचाहट के। ये मेरी खुद की ओपिनियन है, बार बार रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि स्टॉक में तेज़ी आएगी तब तो आप लोग बहुत खुश होगे, लेकिन अगर यहाँ से गिरावट होगी तो आप सिर्फ गालियाँ ही देने वाले हो। अक्सर मैंने देखा है जब कोई अच्छी एडवाइस दो तो लोग उसमें कई सारी आपत्तियाँ भी प्रकट करते हैं। तो प्लीज़ ये मेरी खुद की ओपिनियन है, मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक को करंट प्राइस पर बाय किया जा सकता है, इसलिए मैं वीडियो के माध्यम से आप सभी बिगिनर्स को, जो मेरा चैनल को बनाने का मोटिव था कि मैं कुछ सिखा पाऊँ आप लोगों को, और इसलिए टेक्निकल चार्ट के ज़रिए मैं फंडामेंटल नहीं देख रहा हूँ कंपनी क्या कर रही है, कंपनी के फाइनेंशियल क्या हैं, लेकिन जो टेक्निकल शो कर रहा है यहाँ पर उसमें एक हमें मेजर ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है और टारगेट आपके सामने है, तो आप इसे बिल्कुल बाय कर कर चलें। साथ ही साथ अन्य Media sector को भी आप फोकस में रख सकते हैं। तो मार्केट में गिरावट होती है अगर, तो आपको पैनिक बिल्कुल नहीं करना है। उन स्टॉक को जो मजबूत फंडामेंटल स्टॉक हैं उनको रडार पर रखना है आपको और हर एक गिरावट पर उसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हुए चलना है। आज का वीडियो यहीं पर वाइंड अप करता हूं। आशा करता हूं कि वीडियो पसंद आया है। चैनल को सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।